तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung के मोबाइल में या Samsung का कोई सा ही मोबाइल है उसमें एक सेटिंग होती है जिसका नाम है Home Screen Layout लॉक। दोस्तों ये सेटिंग होती क्या है, इसका क्या फ़ायदा है, कैसे इसको इनेबल या डिसेबल करें, तो सब चीज़ बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहली बात बता दूँ, ये सेटिंग इसलिए होती है होम स्क्रीन पे जो आप ऐप्स, आइकन्स या कुछ भी अगर आप होम स्क्रीन पे रखते हैं, होता क्या है, कभी आपका किसी ने आपका मोबाइल ले लिया है या फिर कोई आपके घर में बच्चे हैं तो बच्चे से मोबाइल लेके कोई ऐप्स को मूव कर देते हैं, जिससे आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बाद में उसको अरेंज करने में, या कभी अपने जेब में रखते ही अपन से अनलॉक नहीं हुआ तो भी इधर से उधर मूव हो जाती है, तो बहुत दिक्कत आती है बाद में उसको अरेंज करने में। तो आपको उस सेटिंग से फ़ायदा क्या होगा दोस्तों, वो आप लॉक हो जाएगी, वो ऐप कहीं भी मूव नहीं होगी या फिर कोई भी आइकन वो कहीं मूव नहीं होगा, जब तक वो सेटिंग को अनलॉक नहीं करेंगे वो कहीं भी मूव नहीं होगी होम स्क्रीन सेटिंग से। तो दोस्तों मैं दोनों चीज़ें बताऊंगा, कैसे आप उसको इनेबल कर पाएंगे और कैसे उसको डिसेबल कर पाएंगे। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको होम स्क्रीन सेटिंग का, दोस्तों ये होम स्क्रीन सेटिंग में यहाँ पर आप देखेंगे कोई ऐप को अगर आप यहाँ से मूव करेंगे तो ईजिली मूव हो रही है, ठीक है। आप कोई सी भी आप नीचे से भी इन ऐप्स को भी मूव करेंगे तो ये भी आपकी मूव हो जाएंगी। आप देखेंगे नीचे से ये वाली तक भी आपको मूव होने लगी है। तो यही बहुत बार इरिटेशन होती है, कभी ऊपर पहुंच जाती है, कभी यहाँ से नीचे आ जाती है, तो बहुत सारी ऐप्स ऊपर नीचे हो जाती हैं। तो आप इनको लॉक कैसे करें, तो इसके इसके लिए आपको जाना होगा सबसे पहले ऐप्स को यहाँ पर लाते कैसे हैं, उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर अपने कोई सी भी ऐप पे। ऐप पे जाने के बाद आपको थोड़ी देर उसको प्रेस के रखना है। प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर आप देखें आपको एक ऑप्शन मिल रहा है ऐड टू होम। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो ऐप ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगी। तो उसके बाद दोस्तों अगर आपको लॉक लॉक कैसे करना है, लॉक करने के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल के सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ जाना है अपने मोबाइल के, यहाँ पर जाना है आपको डिस्प्ले में। डिस्प्ले में जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर मिल रहा है Home Screen Layout का। यहाँ पर जाने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ ऑप्शन मिल रहा है Lock Homescreen Layout, आप देख रहे हैं यहाँ पर मिल रहा है। आपको कर देना है इसको ऑन। अब ऑन करने के बाद फ़ायदा क्या होगा दोस्तों, अगर आप किसी ऐप को यहाँ से मूव करेंगे तो आपको नीचे एरर दिख रहा है, आप देख रहे हैं। यहाँ तक कि अगर आप गूगल के इसको भी ऊपर करेंगे तो इसमें भी मूव नहीं होगा, कुछ भी यहाँ से मूव नहीं होगा। कोई सी भी ऐप अगर आप यहाँ से मूव करेंगे तो कोई सी भी ऐप मूव नहीं होगी। और कोई सी भी ऐड अगर आप ऐप करना चाहेंगे नीचे की तरफ ऐड, तो वहाँ भी आप देख रहे हैं ऐड टू होम स्क्रीन का आपको ऑप्शन ब्लिंक ही नहीं कर रहा है, तो वो वहाँ से वो भी नहीं होंगी। तो बहुत ही कमाल का फीचर है, आप देख रहे हैं। सिंपली आप कोई भी ऐप को ऊपर नीचे करना चाहेंगे कुछ भी नहीं होगी, सारी ऐप वहीं की वहीं रहेंगी। अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हैं या बंद करना चाहते हैं तो आप दो तरीके, एक और तरीके से होम स्क्रीन सेटिंग में जा सकते हैं। उसके लिए आपको थोड़ी उसको प्रेस करना है और उसके बाद यहाँ सेटिंग पे जाना है। तो ये आपको यहाँ पर मिल रहा है Lock Homescreen Layout का, इसको कर देंगे बंद, तो वापस आपकी सेटिंग नॉर्मल हो जाएगी और आप इजीली कोई सी भी ऐप को मूव कर पाएंगे। आप देख रहे हैं इजीली ये मूव होने लगी है। तो ये सिंपल सी ट्रिक थी या छोटी सी हिडन सेटिंग थी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक करके भी ज़रूर बताएं, ताकि मुझे पता लगे मेरी वीडियो में कुछ कमी है और मैं आगे उसको बेहतर करने की कोशिश करूँ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो अभी तक आपने मेरे को Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूलें। ये बटन आपको यहाँ दिख रहा होगा और आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक भी मिल जाएगा मेरे चैनल का। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you.